हम ये जो देख रहे हैं ये है फ्रेंडलिच Adsorption आइसोथर्म। इसमें प्रेशर जो है वो बढ़ रहा है थोड़ा थोड़ा, जैसे जैसे प्रेशर बढ़ेगा वैसे वैसे Adsorption बढ़ता है, लेकिन एक सर्टन लेवल पर देखो आप एक एरो के बीच में एक ऐसा कर्व है, कर्व बिल्कुल सीधा जाता है बाद में कितना भी प्रेशर बढ़े वो, और इसमें टेम्परेचर कांस्टेंट है इसलिए इसको बोलते हैं आइसोथर्म। थर्म मतलब टेम्परेचर, टेम्परेचर कांस्टेंट। तो ये जो जगह है जहाँ पर प्रेशर कितना भी बढ़ेगा, है ना, इसके बाद कितना भी प्रेशर बढ़ेगा तो भी आइसो Adsorption का कुछ नहीं होता है, Adsorption बढ़ता ही नहीं है। तो इसको लिखने के लिए लिख सकते हैं X by M is directly proportional to the P to the power one by N. फिर इसको प्रोपोर्शनलिटी को कांस्टेंट करेंगे तो K into P to the power one by N. So P is the pressure. So this P is actually the equilibrium pressure, यानी वो समय जहाँ पर वो एरो पे दिखाया था ग्रीन कलर का वो वाला। अभी अगर इसको हम ऐसे बनाते, बहुत बार क्या होता है कि सॉल्यूशन फेज में, जैसे हमको पता है कि जो भी सॉल्यूशन है उसमें क्या है, एक सॉल्वेंट है और एक सोल्यूट है, लेकिन solid that can adsorb the solute from the solution, concentration का ज़्यादा ज़्यादा अगर एसिटिक एसिड का जैसे एग्जांपल लेते हैं, एसिटिक एसिड में मान लो इम्प्योरिटी है और चारकोल लिया हमने और चारकोल के साथ उसको शेक किया, तो क्या होता है, ये जो एसिटिक एसिड में होने वाली इम्प्योरिटीज़ है वो चारकोल की तरफ एड्सॉर्ब हो जाती है। एसिटिक एसिड का भी कॉन्सेंट्रेशन उसके तरफ यानी कम हो जाता है, नहीं थोड़ा एसिटिक एसिड भी चारकोल की तरफ एड्सॉर्ब हो जाता है। तो ये एक Adsorption प्रोसेस है, सॉल्यूशन फेज में हम बनाते हैं इसको। तो सॉल्यूशन फेज में बस फ़र्क इतना ही है, वहाँ प्रेशर था, यहाँ कॉन्सेंट्रेशन रहेगा, वहाँ प्रेशर था, यहाँ कॉन्सेंट्रेशन रहेगा, यानी प्रेशर कांस्टेंट रहेगा, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ते जाएगा। जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा, एक सर्टन कॉन्सेंट्रेशन के बाद Adsorption स्टॉप हो जाता है और वो जो कॉन्सेंट्रेशन है वो that is the equilibrium concentration. Again the equation is same, but this adsorption is in the solution phase.
एक्चुअली Adsorption के बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है। उस एप्लीकेशन में कुछ जो इम्पोर्टेंट है इसको अपने को याद रखना है। जैसे हाई वैक्यूम है, यानी हवा बिल्कुल निकाली हुई है, ऐसी जगह से भी थोड़े से भी ट्रेस भी हवा हो गई, यानी कम्प्लीटली वेरी हाई वैक्यूम बनाने के लिए भी ये Adsorption प्रोसेस का यूज़ करते हैं। यानी चारकोल को यूज़ करेंगे, वो चारकोल पूरी तरह वहाँ से हवा एड्सॉर्ब कर लेगा। ये आपको पता होगा कि जो बड़ी-बड़ी कोल माइंस होती हैं, जहाँ पे नीचे तक या जाते हैं लोग कोल माइन में, तो ब्रीदिंग के समय काफ़ी उनको ये होता है, पॉइजनस गैसेस भी होते हैं या कोई भी माइंस में, तो ऐसे जगह जो Gas Mask यूज़ करते हैं, that gas mask use for breathing, तो इस Gas Mask में भी क्या होता है, चारकोल और मिक्सचर ऑफ एड्सॉर्बेंट होता है, वो जो पॉइजनस गैसेस है उनको एड्सॉर्ब कर देते हैं, तो ये भी यूज़ है। उसके बाद ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करना, मतलब जो ह्यूमिडिटी मॉइस्चर है, तो जैसा सिलिका एंड एल्यूमिनियम जेल इनको यूज़ करते हैं, जो ह्यूमिडिटी को बिल्कुल कम करता है। जैसा आपने कभी देखा होगा जो बॉटल होती है गोली वगैरह की नहीं, हिमालय कंपनी वगैरह की, जो उसमें एक छोटे से ऐसे पॉलीथीन टाइप में छोटा सा उसमें दाने दाने ये रहते हैं। एक्चुअली मॉइस्चर एब्सॉर्ब नहीं करने चाहिए वो मेडिसिन नहीं, वो टैबलेट नहीं, इसलिए वहाँ पर इस तरह का सब्सटेंस होता है, मतलब जो वहाँ से पानी को अपनी तरफ एब्सॉर्ब कर लो, वो ड्राई रहे। काफ़ी दिनों में भी नहीं गोलियों के ऐसे हिलाएँगे डब्बा अपन तो कितनी बढ़िया आवाज़ आती है, मतलब ऐसा लगता है कि अभी भी पानी है, लेकिन थोड़े दिन तक उसको बाहर रखो आप तो मॉइस्चर एब्सॉर्ब कर लेते हैं। उसके बाद कुछ सॉल्यूशन में मान लो अगर जैसे एक ट्रांसपेरेंट सॉल्यूशन, उसमें कोई कलरिंग मटेरियल आ गए, तो colouring material that also can be removed from the animal charcoal with the help of animal charcoal, ये भी है। बहुत सारे और भी हेट्रोजीनियस कैटालिसिस हैं, इनर्ट गैसेस का सेपरेशन है, कुछ तो डिसीज़ है, curing of the disease, particularly कुछ जर्म्स को किल करने के लिए भी Adsorption प्रोसेस से, means the number of drugs are use to kill the germ by getting adsorb on that, उसके ऊपर एड्सॉर्ब होने के बाद वो जर्म मर जाते हैं, इस तरह भी है। तो ये जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट आपके Adsorption जो प्रोसेस है, इसके जो इम्पोर्टेंट एप्लीकेशन है, इसको आप लोगों ने याद रखना है। जैसे Adsorption इंडिकेटर करके भी यूज़ करते हैं, क्रोमेटोग्राफिक एनालिसिस में भी इसका यूज़ होता है। तो कम से कम तीन चार आप लोगों को ये आने चाहिए।